अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel Tarannum's kitchen. आज हम बनाएँगे आलू गोश्त सुरवे वाला। इंशाल्लाह आप इसे इस तरीके से बनाएँगे तो आपको ये बहुत पसंद आएगा। चलिए इसे बनाते हैं। एक कुकर में हाफ़ कप ऑयल लेंगे। मैंने सरसों का तेल लिया है। इसमें कुछ खड़े गरम मसाले जाएँगे। दालचीनी, हरी इलायची, तेज़पात का पत्ता, लौंग, काली मिर्च, जावित्री का फूल। अब इसमें हाफ़ के जी बीफ का मीट डाल देंगे और उसे अच्छे से डाल के कलर चेंज होने तक हम इसे पकाएँगे। दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाएँगे हम इसे। अब इसमें एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट और एक टीस्पून अदरक का पेस्ट डालेंगे और डाल के इसे भी अच्छे से भूनेंगे दो मिनट के लिए। अब इसमें दो मीडियम साइज़ की रफली चॉप करी हुई प्याज डाल देंगे। आप पीस के भी डाल सकते हैं, मैंने इसे रफली ही डाला है। अब इसे भी अच्छा सा एक मिक्स देंगे। अब इसमें कुछ मसाले जाएँगे, जैसे एक टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिर्च, दो टीस्पून धनिया और हाफ़ टी स्पून गरम मसाला। अब इसे भी डालकर हम एक अच्छा सा मिक्स देंगे। दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से भूनेंगे। अब इसमें दो टेबल स्पून दही को फेंट के डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। इसे भी डाल के एक अच्छा सा मिक्स देंगे। एक मिनट इसे पकाएँगे। अब कुकर की लिड लगा देंगे और एक सीटी हाई फ्लेम पे और पंद्रह मिनट लो फ्लेम पे इसे पकने के लिए रख देंगे। पंद्रह मिनट बाद हम अपना कुकर खोल के देखेंगे। हमारा गोश्त गल चुका है। अब इसे हम अच्छे से भूनेंगे। थोड़ा बहुत जो इसमें पानी है उसे अच्छे से भूनेंगे तो हमारा मसाला फटा सा हो जाए तब तक के लिए। दो से तीन मिनट मैं इसे भूनूँगी। देखिए देखिए हमारा मीट भुन चुका है। अब इसमें तीन मीडियम साइज़ के बड़े-बड़े आलू काट लिए हैं मैंने। अब इसे इसमें डाल के मिक्स करेंगे। दो मिनट ऐसी इसके साथ भूनेंगे इसे गोश्त के साथ। अब इसमें 400 सौ एम एल पानी डालेंगे। 400 सौ एम एल पानी डाल के इसे दो सीटी आने तक पकने के लिए रख देंगे। मैंने 400 सौ एम एल डाला है, आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से डाल सकते हैं। दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे और दो सीटी लगा के इसे दम पे छोड़ देंगे। देखते हैं हमारे आलू गल चुके हैं।
हमारे आलू गल चुके हैं, चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे अब हम इसमें। देखिए हमारा आलू गोश्त बनके तैयार है। आप इसे इस तरीके से बनाएं, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी ये video थोड़ी बहुत भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपनी फ़ीडबैक हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।